दोस्तों, सही और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक बड़ा ही महत्वपूर्ण है। आज का टॉपिक है deferment deduction of smart prepaid meter. Secure company के द्वारा जहां भी स्मार्ट मीटर लगाई गई है वहां डेफरमेंट अमाउंट काटने से पहले बता दी जाती है सात दिन पहले ही कि आपका डेफरमेंट अमाउंट कटने वाला है और आपको स्मार्ट मीटर में आवश्यक बैलेंस बनाए रखने का रिक्वेस्ट किया जाता है, जिससे कि आपकी बिजली नहीं कटे। एक दूसरे उपभोक्ता का मैं देख रहा हूं, Bihar Sugam smart meter app, उसमें मैं देख रहा हूं सात सौ नवासी रुपया उनका deferment deduction हुआ है और ये चौदह तारीख को हुआ है, जिसके सात दिन पहले इनको भी मैसेज आ गया था। तो आज ये deferment deduction क्यों होता है और इससे बचने का क्या उपाय है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहला कारण है, आदमी का जितना सैंक्शन लोड है उसे ज़्यादा अगर वो मैक्सिमम लोड उपयोग करता है तो उसका पेनल्टी लगती है, एक्सेस डिमांड पेनल्टी, अर्थात अधिक डिमांड प्रभार। आप जानते हैं स्मार्ट मीटर में डेली जो डिडक्शन होता है फिक्स चार्ज का, वो उनके सैंक्शन लोड के अनुसार होता है, लेकिन जब मंथली बिल बनता है तो उसमें एग्जैक्ट Maximum Demand लिया जाता है जो मीटर के द्वारा रिकॉर्ड किया रहता है। तो इस कारण देखिए यहाँ इनका एक किलोवाट लोड है तो ये 1.05 तक अगर उपयोग करते तो दो किलोवाट का इनको फिक्स चार्ज देना पड़ता, लेकिन इनको पेनल्टी नहीं लगती। एक्सेस डिमांड पेनल्टी पे तो मैंने बहुत सारा वीडियो दिया है, Maximum Demand पे भी दिया है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस पे पेनल्टी इनको लगी है क्योंकि इनके द्वारा जो उपयोग किया गया है वो 1.15 है, तो इसलिए पहला किलोवाट के लिए तो इनको जनरल फिक्स चार्ज लगा है जो अस्सी रुपया है घरेलू उपभोक्ता में, लेकिन इस इनको दूसरा किलोवाट जो है उनके लिए फिक्स चार्ज डबल रेट से लगा है, उसी को बोलते हैं अधिक डिमांड प्रभार, यहाँ एक सौ साठ रुपया लगा है। अब देखिए अगर कोई कॉमर्शियल उपभोक्ता है तो कॉमर्शियल में आप जानते ही हैं एक किलोवाट का जो फिक्स चार्ज है वो है तीन सौ रुपया। तो अब देखिए कॉमर्शियल का कोई उपभोक्ता दो किलोवाट कनेक्शन लिया हुआ है, अगर वो चार किलोवाट उपयोग कर रहा है तो एक्स्ट्रा जो है दो किलोवाट के लिए तो इनको देखिए कितना होगा, छः सौ के दर से इनको लगेगा एक्सेस डिमांड पेनल्टी, अधिक डिमांड प्रभार, और यहाँ इनको बारह सौ रुपया इनको लग जाएगा। तो ये अमाउंट तो डेफरमेंट के रूप में ही काटी जाएगी। तो इसलिए आप अपना लोड बढ़ा लीजिए, लोड बढ़ा के आप इस डेफरमेंट से बच सकते हैं, एक्सेस डिमांड पेनल्टी जो है उससे बच सकते हैं। अब देखिए ये तो एक महीना का बिल है, मान लीजिए किसी का बिल दो तीन महीना के बाद बना है तो स्मार्ट मीटर तो सारा रिकॉर्ड करके रखा है Maximum Demand, तो उस केस में तीन महीने का तो पेनल्टी और ज़्यादा हो जाएगी। अब आप कहेंगे बिल आप मुझे दे रहे हैं तीन महीने में तो पेनल्टी कैसे ले रहे हैं इतना, मुझे तो पता नहीं था। तो इसके लिए आप लगता है मेरा वीडियो नहीं देखे हैं, मैंने बिहार Sugam smart meter app जो है, इस पे मैंने वीडियो जो दिया था, इस वीडियो में मैंने बताया था वहाँ लोड पैटर्न है और लोड पैटर्न में आपको Maximum Demand की जानकारी, पल पल की जानकारी रहती है। तो आप, आपको भी थोड़ा स्मार्ट होना पड़ेगा, जो जैसे ही उसमें पता चल जाए जो नहीं आप सैंक्शन लोड जितना भी है उससे आप क्रॉस कर रहे हैं तो आप अपना लोड बढ़ा लीजिए और इस पेनल्टी से बच जाइए। इसलिए तो ऐप का यूज हम लोग करते हैं। दूसरा कारण है पावर फैक्टर का। आप जानते हैं कॉमर्शियल उपभोक्ता जैसे दुकान, होटल वगैरह सब है, स्कूल वगैरह सब है, अस्पताल वगैरह सब है, तो उसमें क्या है ना 0.9 आपको पावर फैक्टर बनाए रखना पड़ेगा। 0.9 पावर फैक्टर पे कोई पेनल्टी नहीं है। इससे अगर आपका पावर फैक्टर ज़्यादा है तो आपको रिबेट ही मिल जाएगा, आप बेनिफिट में रहेंगे। लेकिन अगर इससे पावर फैक्टर कम है, जैसे यहाँ देखिए पॉइंट सिक्स पावर फैक्टर है, तो इस केस में देखिए कैपेसिटर प्रभार लगा है और ये कैपेसिटर प्रभार तो डेली डिडक्शन में काट नहीं रहा है, ये एक प्रकार का पेनल्टी है, तो ये पेनल्टी तो आपका डेफरमेंट में ही काटा जाएगा। कैपेसिटर प्रभार पे तो मैंने एक वीडियो बहुत पहले बनाया था, तो लॉजिक वही है, बस रेट नया लगा के आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत जल्द मैं एक नया वीडियो भी इस पे दे दूंगा। तीसरा जो कारण है, मान लीजिए किसी का ओल्ड एरियर है और उसका डेली एरियर डिडक्शन कट रहा है, लेकिन उस पर जो है डिले पेमेंट सरचार्ज वो तो नहीं कट रहा है ना। तो जब मंथली बिल उपभोक्ता का बनता है तो उसमें पहले के तरह ही डिले पेमेंट सरचार्ज लगता है। आप ये जान लीजिए कि स्मार्ट मीटर और आ, के बिल और जो पुराने मीटर के बिल में कोई अंतर नहीं है, लॉजिक सब कुछ सेम है। अल्टीमेटली आपको यही पेमेंट करना पड़ रहा है जो मंथली बिल बन रहा है। हालांकि डेली डिडक्शन ये सब अलग है, तरीका अलग है, बिल तो सेम है, रेट भी सेम ही है। तो ओल्ड एरियर के कारण भी जो ये डीपीएस लगता है, विलंब अधिभार, डिले पेमेंट सरचार्ज, वो भी डेफरमेंट में काटी जा रही है। इसके अलावा जो एक और है, मान लीजिए बिल करेक्शन है किसी का, मान लीजिए स्मार्ट मीटर लगने से पहले उनका बिल गलत था, तो उसको अगर सुधार किया गया है तो वो अन्य शुल्क के रूप में रहेगी। अब देखिए इनका जो है कंज्यूमर को यहाँ फ़ायदा ही हो गया है, इनका पाँच हज़ार एक सौ छियालीस रुपया पाँच पैसा घट ही गया है, इनको ये तो क्रेडिट में ही आ जाएगा। तो जिन पे चार्ज होगा, मान लीजिए कोई फाइन लगा हुआ है वो चार्ज होगा, चेक से कोई जमा किया चेक बाउंस हो गया वो पैसा होगा, वो भी अन्य शुल्क में चार्ज होगा, तो वो तो डेफरमेंट में ही उनकी काटी जाएगी ना। इसके अलावा भी कुछ रीजन है। अब देखिए मान लीजिए कोई रिचार्ज करता है कंज्यूमर, आप जानते हैं स्मार्ट मीटर के प्रत्येक रिचार्ज पे तीन परसेंट आपको दिया जाता है, तो वो तो बेनिफिट रहेगा, तो वो क्रेडिट एडिट में आ जाएगा अगर आपको कोई डेफरमेंट नहीं है। और अगर आपका कोई पेनल्टी है तो उसमें ये घटा के आपको कम पेनल्टी ली जाएगी। इसके अलावा जिनका भी लोड चार किलोवाट या उससे ज़्यादा है उसको बिलिंग डिमांड का जो है 75% बिलिंग डिमांड है बिहार में, उसका फ़ायदा हो जाएगा। क्यों फ़ायदा होगा? तो मान लीजिए अगर कम से कम चार किलोवाट लोड है तो इसका 75% तीन किलोवाट है, तो कोई अगर तीन किलोवाट से कम उपयोग कर रहा है तो मंथली बिल में तो उसको तीन ही किलोवाट का फिक्स चार्ज लगेगा। तो डेली डिडक्शन में चार किलोवाट का जो कटा है तो उस ये तीन किलोवाट का ही कटना चाहिए अल्टीमेटली, तो इतना पैसा तो आपको रिटर्न हो जाएगा, क्रेडिट एडेड में आ जाएगा। खासकर ये बड़े उपभोक्ताओं के लिए और अच्छा है। मान लीजिए किसी का 16 किलोवाट लोड है, कॉमर्शियल उपभोक्ता है और वो उपयोग 10 किलोवाट ही कर रहा है, तो अब देखिए 16 किलोवाट का जो है 75% सिर्फ 12 किलोवाट हुआ, तो इनको तो 4 किलोवाट का जो फिक्स चार्ज है वो तो रिटर्न हो जाएगा, और चार गुना तीन सौ सोचिए इनको बारह सौ रुपया रिटर्न हो जाएगा। तो ये आपको दूसरा करना है। तीसरा जो है, मान लीजिए मिसलेनियस चार्ज, किसी ने लोड बढ़ाने का आवेदन दिया सुविधा ऐप से, तो इसमें तो कुछ पैसे लगते नहीं है, तो वो अमाउंट तो मंथली इनवॉइस अर्थात मंथली बिल में जोड़ के आएगा ना, तो वो सब भी आपका डेफरमेंट के रूप में ही कटेगा। इसके अलावा मान लीजिए किसी का एरियर लेट से स्टार्ट हुआ, मान लीजिए किसी का एरियर स्टार्ट होना था दो तारीख को और वो स्टार्ट हुआ मान लीजिए बाईस तारीख को, तो ये बीस दिन का जो इनका जो एरियर नहीं कटा तो वो अमाउंट जो है, वो अमाउंट तो एरियर का वो डेफरमेंट के ही रूप में आएगा ना, तो ये भी अमाउंट डेफरमेंट में कटेगा, तो वो सरप्राइज नहीं होना है, क्या एक्चुअल है ये आपको समझ लेना है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कोई डाउट है तो क्वेश्चन पूछिए। धन्यवाद।